StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, पिछले महीने पूरे दुनिया ने देखा था किस तरीके से चाइना और taiwan इनके बीच का रिलेशन काफ़ी ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में आ गया था, जब taiwan को पूरी तरह से चाइना ने घेर लिया था। एक प्रकार से ऐसा लग रहा था कि जिस प्रकार से रशिया जो है यूक्रेन पर अटैक किया था, क्या वो वैसा ही taiwan पर चाइना करने वाला है। लेकिन यहां पर अगर आप सोच रहे हो कि टेंशन्स कम हो गई है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं यहां पर आपको दिखाता हूं दो न्यूज। सबसे पहला खबर आप देखिए, Germany sending warships to Indo Pacific as tensions with China escalate. ये अभी रिसेंट खबर आई है। और एक और खबर अभी जस्ट I है कल ही, यूएस ने यहां पर 1.1 बिलियन डॉलर का जो taiwan को arms sale है वो अप्रूव कर दिया है, जिसकी वजह से चाइना जो है वो काफी ज्यादा गुस्से में आ गया है और वार्निंग दे रहा है, खुली चेतावनी दे रहा है। इसको हम डिटेल से समझेंगे, जो दोनों न्यूज़ है इसका महत्व क्या है, इसका मतलब क्या है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा यूपीएससी का बैच दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे वेबसाइट और ऐप पे जाके। वहां पर आपको बहुत ही अफोर्डेबल रेट पे जस्ट 19,000 रुपीज में ये पूरा बैच मिल जाएगा by using the code Ankit live. तो हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए और उसके अंदर अनेकों फीचर्स हैं, मैं आपको बताता हूं। जैसे 900 प्लस आवर्स ऑफ लाइव आपको क्लासेस दी जाएंगी, Live Classes होंगी, आप डाउट्स पूछ सकते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपसे कराया जाता है ताकि मेंस आपका प्रिपेयर हो सके, नोट्स दिए जाते हैं, वीकली रिवीजन टेस्ट होता है, MCQ, daily current affairs, prelim test series, सब कुछ कराया जाएगा और आपको एक मेंटर भी अलॉट किया जाएगा। हर एक स्टूडेंट को जो ज्वाइन करता है उसको मेंटर दिया जाता है। कोई दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आप अपने मेंटर से कभी भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर भी चले जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखो, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन यूएस के द्वारा 1.1 बिलियन डॉलर का जो वेपन सेल है वो taiwan को अप्रूव कर दिया और इसकी वजह से फर्दर यूएस चाइना के बीच में जो टेंशन है वो एस्केलेट हो गया है। 1.1 बिलियन डॉलर में मैं आपको बताता हूं क्या-क्या वेपन्स हैं। 355 मिलियन डॉलर का हारपून एयर टू सी मिसाइल। अब आपको पता ही होगा कि जो taiwan है वो काफी ज्यादा घिरा हुआ है पूरे सी से, तो उसको जो एयर टू सी मिसाइल है उसकी जरूरत पड़ सकती है और इसीलिए आप देख सकते हो ये जो है ये है आपका हारपून एयर टू सी मिसाइल। दूसरा यहां पर जो वेपन है वो है आपका 85 मिलियन डॉलर का Sidewinder air to air missile. ये जो आप देख रहे हो नेक्स्ट वाला, ये एयर टू एयर मिसाइल है जो फाइटर जेट से लॉन्च किया जाता है। और बाकी का लगभग 655 मिलियन डॉलर ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये है आपका taiwan का सर्वेलेंस रडार प्रोग्राम। अब रडार प्रोग्राम इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि मान लीजिए यहां से चाइना जो है वो किसी भी प्रकार का मिसाइल अगर फेंकने की कोशिश करता है, दागने की कोशिश करता है, तो आपके पास सुरक्षा होना चाहिए, एयर डिफेंस सिस्टम होना चाहिए। तो एयर डिफेंस सिस्टम हो प्रॉपर, उसके लिए भी यहां पर अप्रूवल मिल चुका है। अब ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती हैं दोस्तों क्योंकि अगर आप चाइना और taiwan का मिलिट्री कंपैरिजन देखोगे तो चाइना कहीं ज्यादा आगे। ऑब्वियस सी बात है, taiwan एक बहुत ही छोटा सा देश है। यहां पर आप चाहे एक्टिव फोर्सेस की बात करिए, ground forces, navy, air force, reserve, tank से लेकर एयरक्राफ्ट, कुछ भी आप कंपेयर करोगे ना तो चाइना के सामने taiwan यहां पर कुछ भी नहीं है। और इसी की वजह से यूएस जो है वो पू-, पीछे से काफी हद तक बैकअप दिया हुआ है। बाकी के जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो यहां पर सामने आ रहे हैं ताकि किसी प्रकार से जो यूक्रेन के साथ हुआ वो taiwan के साथ रिपीट ना हो सके। ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाती हैं क्योंकि यहां पर यूएस ने खुद बताया कि जिस प्रकार से चाइना ने पिछले महीने ड्रिल्स किया था, ये जो आप देख रहे हो ना रेड कलर में, पूरी तरह से taiwan को यहां पर घेर लिया था। जो taiwan का वाटर है उसके काफी नजदीक आ गया था। और इसको देखते हुए ये जो early warning air defence system है 600 मिलियन डॉलर से भी ज्यादा का, ये काफी हद तक taiwan को मदद करेगा। जो वहां की स्टेट डिपार्टमेंट है, स्टेट डिपार्टमेंट मतलब जैसे हमारे यहाँ पर एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री है, वैसे वहां पर उसको यूएस के अंदर स्टेट डिपार्टमेंट कहते हैं। उनके द्वारा बताया गया है कि यहाँ पर जो भी हम इक्विपमेंट सप्लाई कर रहे हैं they are more than sufficient for Taiwan self defence capability. और साथ ही साथ यहां पर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने यह कहा है कि जो भी डील्स की गई हैं हमारे द्वारा वो वन चाइना पॉलिसी के तहत ही किया गया। वन चाइना पॉलिसी आपको बताया, चाइना का हमेशा से मानना है कि अगर आपको कोई भी डीलिंग करनी है taiwan के साथ तो आपको हमारे थ्रू करना होगा, आप डायरेक्ट taiwan के साथ नहीं कर सकते। लेकिन जो यूएस है वो ये कह रहा है कि हम उसको भी फॉलो कर रहे हैं, प्लस साथ में क्योंकि हमें taiwan को सुरक्षित रखना है इसकी वजह से हमें arms sale करना पड़ा है, तो हमने किसी प्रकार का उल्लंघन नहीं किया यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो यूएस है उसने चाइना को बोला है कि आप जो भी मिलिट्री ऑपरेशंस अभी भी कर रहे हो taiwan को लेकर, जो भी डिप्लोमेटिक है, जो भी कुछ आपका है, उसको तुरंत बंद करिए और जो भी मीनिंगफुल डायलॉग होना चाहिए देशों के बीच में वो यहां पर स्टार्ट करिए। इनफैक्ट व्हाइट हाउस के जो सीनियर डायरेक्टर हैं उन्होंने फ्राइडे नाइट को ही यहां पर बताया कि चाइना अभी भी लगातार taiwan के ऊपर प्रेशर जो है वो बनाया हुआ है। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो कि जो चाइना के द्वारा मिलिट्री एयर प्रेजेंस हो गया, मिलिट्री प्रेजेंस हो गया taiwan पर, वो गहराया हुआ है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो चाइना क्या कर रहा है कि कई सारे ड्रोन्स को यहां पर भेजने की कोशिश कर रहा है। और लेटेस्ट यहां पर खबर यह आई है कि जो taiwan है उसने जो चाइना का एक मिलिट्री ड्रोन है उसको शॉट डाउन कर दिया, उसको वहां पर गिरा दिया है। इनफैक्ट एक दिन पहले भी यहां पर taiwan ने वार्निंग दिया था चाइना को कि जो आपके ड्रोन्स आ रहे हैं यहां पर, अब ज्यादातर यही करने की कोशिश कर रहा है जो चाइना है वो क्लियर इमेज लेने की कोशिश कर रहा है कि taiwan में किस तरह की प्रिपरेशन है। मान लो अगर चाइना किसी प्रकार का इन्वेजन करता है taiwan में तो उसके पहले वो प्रॉपर इंफॉर्मेशन चाहेगा कि taiwan में एग्जैक्टली यहां पर किस प्रकार का प्रिपेयर्डनेस है मिलिट्री को लेकर, बाकी चीजों को लेकर, और इसीलिए लगातार ड्रोन भेजे जा रहे हैं। और taiwan यहां पर क्या कर रहा है कि अगर उनके टेरिटरी में कोई भी ड्रोन आ रहा है तो उसको वो लोग शॉट डाउन कर दे रहे हैं। तो इस तरह की भी घटना आपको देखने को मिलेगी। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं जो taiwan की इस समय प्रे-, प्रेसिडेंट हैं ताई इंग वेन, उनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो लगातार एंटी ड्रोन डिफेंस को परचेस करने में लगी हुई हैं और यहाँ पर 12.9% जो डिफेंस मिनिस्ट्री का एनुअल बजट है उसको भी इंक्रीज किया गया है और बताया यह जा रहा है कि यहाँ पर एडिशनल 47.5 बिलियन डॉलर, कहने का मतलब यहाँ पर जो न्यू ताइवानीज डॉलर है ना, वहाँ की जो करेंसी है उसको एक्स्ट्रा दे दिया है और टोटल अब 415 billion new Taiwanese currencies dollar जो है वो आपका मिलेगा। मतलब कि डिफेंस बजट को लगातार taiwan बढ़ा रहा है यहाँ पर। अब देखिए ये सारी चीजें जो हुई हैं, जो यूएस की तरफ से आर्म सेल्स हुआ है, वेपन्स का सेल हुआ है, इसको लेकर चाइना ने खुली चेतावनी दी है। यहाँ पर चाइना का कहना है कि अगर यूनाइटेड स्टेट्स एक्चुअली में ऐसा करता है तो डेफिनेटली हम इसको लेकर काउंटर मेजर्स लेंगे। और इनफैक्ट यहाँ पर आप न्यूज़ भी देख सकते हो, जैसे ही ये खबर आई कि यहाँ पर यूएस वेपन सेल कर रहा है taiwan को, उसी के जस्ट बाद आप देख सकते हो खबर आती है कि 4 Chinese war planes, 5 ships across Taiwan strait. जैसे ये खबर आई तो चाइना ने धमकाने के लिए taiwan को जो है वो इस तरह के वॉरशिप्स को, वॉर प्लेन्स को यहाँ पर taiwan स्ट्रेट में भेज दिया। चाइनीज एम्बेसी के जो स्पोक्स पर्सन है उनका यही कहना है कि अगर इसी तरह से यूएस taiwan की मदद करता रहा तो यूएस और चाइना के बीच में जो रिलेशंस हैं, जो स्टेबिलिटी है, पीस है, उस पर काफ़ी बड़ा एक इंपैक्ट आ सकता है। तो देखते हैं चाइना इसको लेकर फाइनली एक्चुअल में क्या करता है। लेकिन इन सारी चीज़ों के बीच एक और देश यहाँ पर सामने आ गया, वो है Germany. अब मैं आपको इनफैक्ट एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। पिछले साल क्या हुआ था कि पहली बार Germany ने 20 साल में, जी हां पहली बार 20 साल में अपना कोई वॉरशिप जो है वो साउथ चाइना सी में भेजा था। अब आपको पता ही है साउथ चाइना सी, उसको लेकर भी चाइना क्लेम करता है कि वो भी उसी का है। तो साउथ चाइना सी में पहली बार 20 साल में Germany ने वॉर प्लेन भेजा था। तो डायरेक्टली यहां पर Germany, Germany भी एक प्रकार से कन्फ्रंट कर रहा है चाइना को। वैसे मैं आपको बता दूं इकोनॉमिक टर्म्स में अगर आप देखोगे तो Germany सबसे ज्यादा यहां पर सेंड करता है, एक्सपोर्ट करता है गुड्स को। तो जाहिर सी बात है जो ट्रेड पार्टनर है सबसे बड़ा Germany का चाइना, उसको लेकर टेंशन हो सकती थी। लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर Germany ने यह कदम लिया। और Germany का यह कहना है, अब उनके जो जनरल हैं, जो चीफ हैं डिफेंस के, उनका यह कहना है कि हम अपना military presence Indo Pacific region में बढ़ाएंगे। अब देखिए यहां पर शब्द का भी कौन सा इस्तेमाल किया जा रहा है, इंडो पैसिफिक किया जा रहा है, ना कि एशिया पैसिफिक। तो यहां पर भारत का भी रोल इंपॉर्टेंट हो जाता है और उनका कहना है कि हम यहां पर जो वॉरशिप्स हैं उसको इंडो पैसिफिक रीजन में भेज रहे हैं। अब हो सकता है कि जो वॉरशिप भेजे जा रहे हैं वो या तो साउथ चाइना सी में वापस से जाएंगे और मे भी हो सकता है taiwan स्ट्रेट में भी वो वॉरशिप जा सकता है। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो taiwan स्ट्रेट ये रहा, जो taiwan है और चाइना उसके बीच में जो स्ट्रेट है ये आपको देखने को मिलता है। अब प्रॉब्लम क्या है, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि यूएस के द्वारा दो warship, nuclear warship in fact मैं आपको बताऊं, उसको भेजा गया था इस स्ट्रेट के अंदर। और यूएस का कहना था कि हम तो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के तहत जो इंटरनेशनल लॉज हैं उसके तहत अपने वॉरशिप्स को यहां से गुजर रहे हैं, ठीक है। और हो सकता है कि जो Germany का वॉरशिप है वो भी अब यहां से गुजर जाए, अभी तक पता नहीं है, अभी गुजरा नहीं है, अभी तो वो इंडो पैसिफिक के चक्कर लगाएगा, देखना होगा वो कहां कहां तक जाता है। लेकिन एक प्रकार से आप कह सकते हो Germany भी अब डायरेक्टली कन्फ्रंट कर रहा है, क्योंकि पूरे विश्व को खतरा हो सकता है। वैसे मैं आपको बता दूं कि अगर taiwan पर इन्वेजन हुआ, कुछ भी हुआ, तो ये विश्व के ऊपर एक बड़ा इंपैक्ट आएगा। कैसे आएगा, यहां पर आप देखिए, taiwan की इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूरे वर्ल्ड के लिए। उसका मेन कारण है आज के डेट में जितने भी डिवाइसेस में जो चिप इस्तेमाल किए जाते हैं, जो सेमीकंडक्टर होता है, आधा आपका अकेले taiwan से आता है। लैपटॉप से लेकर वॉचेस से लेकर गेम कंसोल से लेकर हर एक चीज़, फ़ोन तक जो कंप्यूटर चिप्स होते हैं वो taiwan के अंदर बनते हैं। इनफैक्ट taiwan में एक सिंगल कंपनी है जिसका नाम है TSMC, Taiwan semiconductor manufacturing company, जो कि वर्ल्ड का आधा मार्केट यहां पर ली हुई है। ये आप देख सकते हो लगभग 65% मार्केट अकेले taiwan के अंदर है। उसके बाद जो सैमसंग, जो साउथ कोरिया की कंपनी है वो आती है, फिर बाकी आपको यहां पर देखने को मिलेगा। और एक्चुअली में चाइना की अगर आप चाल देखोगे ना, तो चाइना चाहता ही यही है। चाइना चाहता है कि अगर वो taiwan को इन्वेट कर देगा तो एक प्रकार से इस वाले सेक्टर में जो सेमीकंडक्टर वाला सेक्टर है उसमें भी वो पूरी तरह से दबदबा बना, बना सकेगा पूरे विश्व के ऊपर। और इसी की वजह से आप देखिए यहाँ पर विश्व के बहुत से जो देश हैं वो यहाँ पर आप सामने आ रहे हैं और taiwan को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी आगे क्या होता है, बट आई होप कि ये जो दो खबरें सामने आई थी उससे रिलेटेड जो भी जानकारी था वो आपको पता चल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम taiwan की बात कर रहे हैं सेवनटीन सेंचुरी में, अब आपको पता ही है भारत भी एक कॉलोनियल कंट्री हुआ करता था, यूरोपियन पावर ने कॉलोनाइज कर रखा था अलग-अलग देशों को। तो वैसे ही सेवनटीन सेंचुरी के दौरान भी taiwan पर एक यूरोपियन कंट्री का जो है वो आपका रूल देखने को मिलता है। तो क्या आप बता सकते हो कौन सा यूरोपियन पावर था सेवनटीन सेंचुरी में taiwan के अंदर, जो आइलैंड है taiwan का उसकी हम बात कर रहे हैं। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले पाओगे आप इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी आप, आप कर सकते हैं by using the code Ankit life. हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए एंड जस्ट नाइनटीन थाउजेंड में ये पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।